देश में जब से GST लागू हुआ है तब से उसके खिलाफ विरोध प्रदर्शन हो रहे हैं। कारोबारियों से लेकर opposition पार्टी सब अपनी मांगों को लेकर अड़े हुए हैं। वहीं अब प्रधानमंत्री Modi के भाई प्रह्लाद मोदी भी GST के खिलाफ उतर गए हैं। प्रह्लाद मोदी ने Gujarat में अपनी मांगों को लेकर प्रदर्शन कर रहे कारोबारियों के पक्ष में आवाज बुलंद की है। मोदी ने कहा है कि जब तक मांगे ना मानी जाए तब तक GST का भुगतान ना करें। विरोध प्रदर्शन कर रहे लोगों के पक्ष में बोलते हुए प्रह्लाद मोदी ने कहा कि Narendra Modi हो चाहे कोई भी हो, उन्हें आपकी मांगें सुननी पड़ेगी। प्रह्लाद मोदी का कहना है कि वो देश भर के 6.5 लाख राशन दुकानदारों का प्रतिनिधित्व करते हैं। उन्होंने व्यापारियों से कहा कि अपनी मांगों के लिए MAHARASHTRA सरकार और केंद्र सरकार के खिलाफ विरोध प्रदर्शन करें ताकि उन तक संदेश पहुंचे। प्रह्लाद मोदी ने MAHARASHTRA के ठाणे जिले में कारोबारियों से मुलाकात की, जो Corona महामारी और lockdown की वजह से परेशानी झेल रहे हैं। Ulhasnagar, Ambernath समेत कई जगहों के व्यापारियों ने उनसे मुलाकात की और कहा कि Corona महामारी के वक्त तमाम मानकों के उल्लंघन करने को लेकर जो मुकदमे उन पर दर्ज किए गए हैं उन्हें वापस लिया जाए। व्यापारी पहले ही काम धंधा ना होने से परेशान हैं। ऑनलाइन शॉपिंग से उनका धंधा चौपट हो गया है। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही। ज्यादा अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब करें Outhum News. धन्यवाद।